SCO versus SIX Big Bash six T twenty match, Perth Scorchers versus Sydney Sixers Big Bash six T twenty match जो कि खेले जाने वाला है। और गाइज ये वाला मैच बिग बैश का एक बहुत ही बढ़िया मैच होने वाला है, क्योंकि ये दो वो टीमें हैं जो लास्ट सीजन में काफी अच्छा करके आने वाली है। और साथ में गाइज जो अपना लास्ट मैच गया है वो बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन स्वीप हुआ है, क्योंकि गाइज जिन भी भाइयों ने मेरा लास्ट वीडियो देखा था ना गाइज, मैंने क्लियरली बोला था जॉय क्लार्क को इस वाले मैच में जरूर रख लेना क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। बट गाइज आप लोगों की क्या है आदत ऐसी है कि आप वीडियो पूरा ही नहीं देखते, इस कारण से आपका लॉस हो जाता है। अगर आपने वीडियो देखा होगा तो आपने अच्छी विनिंग की होगी। साथ में गाइज अगर आपको बिग बैश में विनिंग करनी है ना तो मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में आपको पहले नंबर का लिंक दिखेगा, क्योंकि टॉस के बाद गाइस जो फाइनल अपडेट आता है ना, जो कि बिग बैश में बहुत जरूरी है, वो वहीं मिलने वाला है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में पहले नंबर का लिंक है Sure Expert Support का, जहां पे आपको हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम मिलेगी। तो गाइस जो भी मेरा वीडियो देख रहा है ना, पूरा वीडियो देखने के बाद एक बार जरूर ज्वाइन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो गाइस अपन इस वीडियो में बात करेंगे Perth Scorchers versus Sydney Sixers के बीच क्या प्लेइंग 11 दोनों टीमों की रहने वाली है, कौन से ग्राउंड पे ये मैच खेला जाएगा, क्या पिच रिपोर्ट रहने वाली है, और सबसे बड़ी बात आज के मैच की ग्रैंड लीग की वो कौन से तीन प्लेयर रहने वाले हैं जो आपको आज के मैच की ग्रैंड लीग जिताने वाले हैं, उनके बारे में बात करेंगे। साथ में आपको वो फाइनल टीम आज के मैच की दिखाऊंगा जिस टीम के साथ गाइस मैं खुद खेलने वाला हूं, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन देने वाला हूं। और आपको एक चीज बता दूं, दोनों टीमों की टीमों में एक बड़ा बदलाव हुआ है, आज के मैच में एक बड़ा चेंज हुआ है, और वो क्या चेंज है वो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। शायद वो अभी तक आपने उस प्लेयर को अपनी टीम में ले रखा होगा, बट मेरा वीडियो देखने के बाद आप शायद उसको रिमूव करने वाले हो। बट गाइज मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है गाइज, काफी मेहनत करके वीडियो बनता है और वो आप लोगों के लिए बनता है। अगर आप पूरा वीडियो नहीं देखोगे ना तो गाइज उसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा, इसलिए पूरा वीडियो देखें। साथ में इस वीडियो में आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे रहेगा, और गिव अवे का रूल बिल्कुल सिंपल है, वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखना है। इसी वीडियो के बीच में इसी मैच से रिलेटेड एक सिंपल सा क्वेश्चन आएगा, उसका आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है। अगर आपका आंसर सही है तो आपको प्राइज मिल जाएगा। तो ठीक है गाइस, पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है और भाई की मेहनत के लिए एक छोटा सा लाइक प्लीज गाइस, आपसे रिक्वेस्ट है। तो SCO vs SIX six T twenty Big Bash match खेला जाएगा गाइस पर्थ के home ground Perth stadium Perth में। और ये वो ग्राउंड है जहां पे रन बनाना बड़ा मुश्किल होता है, ये वो ग्राउंड है जहां पे फास्ट बॉलर्स की बल्ले बल्ले होती है, क्योंकि यहाँ पे गाइस फास्ट बॉलर्स को बहुत हेल्प मिलती है, स्पिनर्स को उतनी हेल्प नहीं मिलती। और इस ग्राउंड की गाइस एक और खासियत बता दूं, यहाँ पे गाइस स्टार्टिंग के छह ओवर्स तक अगर आपने ढंग से खेल लिया ना तो फिर धीरे धीरे पिच स्लो होती जाती है, फिर बैट्समैन को मदद मिलने लग जाती है। बट स्टार्टिंग के छह ओवर्स ना बॉलर्स बहुत डेंजरस रहते हैं, खास तौर से फास्ट बॉलर्स। तो ओपनर्स को अगर आप अपनी team में रख रहे हो तो थोड़ा सोच समझ के रखना, और जो भी team फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग कराने आए ना उनके फास्ट बॉलर्स को प्रेफरेंस दे देना, क्योंकि ये पर्थ स्टेडियम है और यहाँ पे पर्थ स्कॉचर्स बहुत डेंजरस है। टी ट्वेंटी स्टैट्स की बात करें तो गाइस यहाँ पे टोटल 21 मैच खेले गए, बैटिंग फर्स्ट ने 13, सेकंड ने 8। तो यहाँ पे गाइस जो भी team टॉस जीतेगी, टॉस जीतकर पहले बैटिंग करना पसंद करेगी। फर्स्ट इनिंग में यहाँ पे बैटिंग करके अगर आपने रन बना दिए तो सेकंड इनिंग में थोड़े से डिफेंड हो जाते हैं। एवरेज स्कोर आप देखिए 160 से 170 का। क्यों मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि गाइस स्टार्टिंग के छह ओवर बाद क्या होता है, पिच स्लो होती है। अगर बैट्समैन ने वो छह ओवर ढंग से निकाल दिए तो काफी रन बनते हैं, चीज का ध्यान रखना। दोनों टीमों के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें, ये चीज जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि लास्ट मैच में Mpl ओपिनियो पे गाइस मैंने बोला था आपको मेलबोर्न स्टार्स मैच विन करने वाला है और मैंने बहुत अच्छी विनिंग करी। तो दोनों टीमों के अगर आप हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करोगे तो पर्थ स्कॉचर्स का पलड़ा थोड़ा सा भारी है, 15 मैच जीता है और सिडनी सिक्सर्स 9। तो मुझे लग रहा है आज के मैच में भी पर्थ स्कॉचर्स थोड़ा सा हावी रहने वाला है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करूं, 150 से कम का 4 बार, 190 से ज्यादा 3 बार, तो हर तरह का स्कोर यहाँ पे बनता है। बट किस तरीके से आपको आज के मैच की team बनानी है और कौन सा प्लेयर आज के मैच में आपके लिए पंट रहने वाला है, वो सब मैं वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो आपको लास्ट तक देखना है, फिर से मैं आपको बोल रहा हूँ। और गाइस मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, जहां पे 1,50,000 से ज्यादा यूजर्स बिल्कुल फ्री में team ले रहे हो। तो आप क्यों पीछे हो यार, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment पे पहले नंबर का लिंक है, जाओ ज्वाइन करो। लिंक वर्क ना करे तो सर्च कर लो गाइस इसी चैनल को इसी नाम से, चैनल दिख जाएगा। बट एक चीज का ध्यान रखना, 150 के से ज्यादा जो लोग है ना जहाँ पे, वही चैनल ज्वाइन करना, क्योंकि कई चैनल आ जाएंगे तो वहां पे आपको आइडेंटिफाई करना ईजी हो जाएगा, मैंने जो बताया। पर जरूर से ज्वाइन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट मिनट का अपडेट आपको यहीं मिलेगा, तो जरूर से आप ज्वाइन कर लें। अब गाइस आपको वेन्यू स्टैट्स बताता हूँ इस वाले मैच का कि किस तरीके से गाइस आज के मैच की team आपको बनानी है। जो मैंने आपको बोला है क्या फास्ट बॉलर्स को सही में हेल्प मिलती है, ये चीजें आपको क्लियर हो जाएगी। 12 जनवरी 2021 को मैच हुआ था Hobart Hurricanes versus Perth Scorchers के बीच, और इस वाले मैच में होबार्ट ने एक सौ उनतालीस बनाए और पर्थ स्कॉचर्स एक विकेट खो के 140 बना दिया। और इस वाले मैच में 5 विकेट फास्ट बॉलर्स को, 1 विकेट स्पिनर्स को। तो आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे फास्ट बॉलर्स कितने इंपैक्टफुल रहते हैं, और खास तौर से फर्स्ट इनिंग में। इसके बाद 8 दिसंबर 2021 को यहाँ मैच हुआ पर्थ और ब्रिस्बेन हीट के बीच, और इस वाले मैच में पर्थ ने एक सौ सत्तावन बनाए, हीट एक सौ इक्यावन पे ऑल आउट हो गया। और इस वाले मैच में भी 12 विकेट फास्ट बॉलर्स को, 3 विकेट स्पिनर्स को। इसलिए गाइस कहता हूँ ये ऑस्ट्रेलिया का टफेस्ट ग्राउंड है जहां पे फास्ट बॉलर्स बहुत हावी रहते हैं, बट सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को भी एडवांटेज रहेगा। तो कौन सा स्पिनर आज के मैच के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है वो मैं अभी आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना है, आपको सब चीज समझ में आ जाएगी। बस आप पूरा वीडियो वॉच करें, मेरी आपसे रिक्वेस्ट।
और यार गाइज आप है ना एक काम क्यों नहीं कर रहे, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है भाई। टीम बनाना एक अलग मैटर है, बट आप सिर्फ सिंपल से क्वेश्चंस का आंसर देकर विनिंग नहीं कर रहे यार। कल के मैच में मैंने बोला था मेलबोर्न स्टार्स विन करेगा, लग रहा है क्लियर, आप यस कर देते आप भी विन कर जाते। मेरे जैसे हजार रुपए लगाए थे, लगभग पंद्रह सौ सोलह सौ विन हो गए। तो Mpl ओपिनियो पे गाइज आप ये काम कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में आपको Mpl ओपिनियो ट्रेडिंग ऐप का लिंक दिखेगा। जैसे ही मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे और कोड यूज करोगे श्योर ई एक्स पी पचास, कोड डालते ही आपको पचास रुपए बोनस मिलेगा, जो कि आप दस रुपए अनलॉक कर सकते हैं। जैसे ही आप सिंपल से क्वेश्चंस का जवाब दोगे दस रुपए आप बिल्कुल फ्री में विन कर सकते हो। तो जाइए Mpl ओपिनियो पे ट्रेडिंग करिए, बहुत ईजी एप्लीकेशन है, बहुत ईजी विनिंग होती है। आज के मैच के तीन क्वेश्चन पिक कर रहा हूं, आप भी जाके उस पर इन्वेस्ट कर देना। क्या आज के मैच को पर्थ स्कॉचर्स विन करेगा? मुझे बिल्कुल यस लग रहा है, क्योंकि होम ग्राउंड पे खेल रही है और अगर आप लास्ट पांच मैचों में देखोगे तो चार स्कॉचर्स ने जीते हैं, तो बिल्कुल यस। क्या पर्थ स्कॉचर इस वाले मैच में तीन ओवर में पच्चीस रन से ज्यादा स्कोर करेगा? मुझे लग रहा है नो, क्योंकि लास्ट दस मैच का डेटा देखोगे तो बीस का एवरेज आ रहा है। क्या सिडनी सिक्सर्स इस वाले मैच में पच्चीस से ज्यादा स्कोर करेगा तीन ओवर में? ये भी मुझे नो ही लग रहा है, क्योंकि एवरेज सत्रह का है। तो आप भी जाके गाइस ट्रेडिंग कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, जाइए खेलिए, बहुत ही ट्रस्टेबल है, बहुत ही रिलायबल है और बहुत ही मजा आने वाला है। और इस वाले मैच में इसमें दस हजार का गिव अवे है, वो कैसे मिलेगा वो आगे वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। बट इस ऐप पे ना गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब दोनों टीमों की गाइस प्लेइंग इलेवन में आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। एक दो प्लेयर है जो अपडेट होके आए, तो वो कौन से प्लेयर है उसकी बात करेंगे और इसमें से कौन बेस्ट है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो गाइस बिल्कुल स्टार्ट हो चुका है, बिल्कुल ध्यान से फोकस से देखना है, सब कुछ समझ में आ जाएगा। पर्थ स्कॉचर्स की तरफ से फाफ डु प्लेसिस की वापसी हुई है। इसके बाद ओपनिंग पे कैमरॉन बैनक्रॉफ्ट आने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पे Josh Inglis, Nick Hobson, Adam Lyth या ऑरोन हार्डी। देखिए एडम लायत भी गए जिनके स्क्वाड में एडेड है, तो हो सकता है इस वाले मैच में ओपनिंग पे आए, क्योंकि लायत ज्यादातर ओपनिंग ही खेलता है और ये ऐसा प्लेयर है कि इस खेलेगा तो बहुत तेज खेलेगा, नहीं जल्दी आउट हो जाएगा। इसके बाद टर्नर, आगर, जाय रिचर्डसन, बैंड्रॉफ, टाई, पीटर हैजग्लोई, ये पर्थ स्कॉचर्स के प्लेइंग इलेवन है जो आज के मैच में रहने वाली है। अगर इसमें कुछ भी चेंज होगा आपको sure expert support Telegram channel पे अपडेट मिल जाएगा, वहां आप ज्वाइन करके रखना। सिडनी सिक्सर्स की तरफ से बात करूं, Josh Philippe, Kurti Patterson opening पे आएंगे। इसके बाद James Vince, Moises Henriques, Jordan Silk, Daniel Kishan, Hayden Kerr, Sean Abbott और इस वाले मैच में आपको बता दूं नवीन उल हक, अभी अभी स्क्वाड देख के आया हूं गाइस, एडेड हो गया है स्क्वाड में। और नवीन उल हक एक ऐसा प्लेयर है जो बेंच पे नहीं बैठ सकता, मुझे लग रहा है आज के मैच में खेलेगा और खेलेगा तो शायद बैंड ड्वेरिश को बाहर करना बैठना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट मैच में बहुत एक्सपेंसिव रहा था। इसके बाद स्टीवो कॉफी और नावेद, नावेद मुझे नहीं लग रहा बाहर होगा क्योंकि लास्ट मैच में अच्छा करके आया है। तो नवीन उल हक अगर आज का मैच खेलता है तो ड्वेरिश ही हो सकता है बाहर, बाकी और कोई ज्यादा चेंज होने वाले नहीं है।
तो ये लगभग गाइस आज के मैच की प्लेइंग इलेवन है। अब इसमें से अपन बेस्ट ग्यारह पिक करने वाले हैं ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन करने वाले हैं। तो हर चीज अपन डिस्कस करेंगे। बस अभी तक आपने तीन काम नहीं किए तो कर देना, वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब और टेलीग्राम Sure Expert Support जरूर से ज्वाइन कर लेना। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में चल रहा हूँ गाइस। विकेट कीपर सेक्शन में आपको दिखेंगे जॉश इंग्लिस, नंबर तीन पोजीशन पे खेलेगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर है गाइस, ले लेना। रीजन बता देता हूं, सामने वाली टीम के अगेंस्ट एवरेज है ना तैंतीस का है, आठ मैच में दो सौ चौंतीस रन बनाया। तो जॉश इंग्लिस को पसंद है सिक्सर्स के अगेंस्ट खेलना। इस वेन्यू पर उनतीस का एवरेज है, लास्ट तीन मैचों में चौबीस सत्रह तीन। जॉश इंग्लिस गाइस डेफिनेटली रख लेना, क्योंकि पर्थ स्कॉचर्स का बैटिंग यूनिट है ना थोड़ा सा वीक लग रहा है इस वाले बिग बैश में, तो मुझे लग रहा है जॉश इंग्लिस का रोल इंपॉर्टेंट होगा। जॉश फिलिप की बात करूं, ओपनिंग स्लॉट पे खेलेगा, सामने वाली टीम के अगेंस्ट खेलना पसंद करता है, एवरेज छत्तीस का है, बट जिस वेन्यू पर यह मैच है ना पर्थ स्कॉचर्स, वहां खेलना पसंद नहीं करता, क्योंकि तीन मैच में तैंतीस रन बनाए, क्योंकि पर्थ स्कॉचर्स का जो बॉलिंग यूनिट है ना वो बहुत स्ट्रांग है, तो कहीं ना कहीं जल्दी आउट हो सकता है जॉश फिलिप। और अगर आप रिसेंट फॉर्म पे जाओगे तो लास्ट मैच में छब्बीस रन बना के आए, तो मुझे लग रहा है थोड़ा सा जॉश फिलिप आज के मैच में रिस्की रहेगा, बट जॉश इंग्लिस एक बढ़िया चॉइस है, तो आप जरूर ट्राई कर सकते हैं। पर्थ स्कॉचर्स के गाइस बैटिंग सेक्शन के अपन बात कर लेते हैं। सबसे पहले दिखेंगे फॉफ डुप्लेसिस जो कि ओपन करेंगे, और अगर इस सामने वाली टीम के अगेंस्ट एक ही मैच खेला है, तियालीस रन बनाए, टी ट्वेंटी में एवरेज इकतीस का है, लास्ट तीन मैचों में इकतालीस, एक सौ तीन, दो। फाफ डुप्लेसिस की गाइस एक खासियत है, ये एक मैच में चलता है फिर फ्लॉप हो जाता है, बट ये प्लेयर ऐसा है टिक के खेलता है, ग्राउंडेड शॉट खेलता है, एक बड़ी इनिंग खेल सकता है। तो मुझे लग रहा है फाफ डुप्लेसिस आपके लिए आज के मैच के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि ओपनिंग पे आने वाला है, बीस से तीस रन का कंट्रीब्यूशन दे सकता है, इससे ज्यादा भी दे सकता है। टर्नर की बात करेगा, इस टर्नर भी है ना बहुत अच्छा प्लेयर है इनका मिडिल ऑर्डर का, और मैंने इसको बहुत बार देखा है पर्थ स्कॉचर्स को मैच जिताते हुए, क्योंकि इनकी स्टार्टिंग विकेट्स गिरते हैं, फिर मिडिल ऑर्डर में आकर टर्नर काफी अच्छी पारियां खेलता है। सामने वाली टीम के अगेंस्ट उनतीस का एवरेज है, वेन्यू पर अट्ठाईस का एवरेज है, लास्ट तीन मैच में आठ, पच्चीस, इक्कीस, एक विकेट, और लास्ट सीजन में भी एवरेज बत्तीस का था। तो टर्नर भी गाइज आज के लिए मैच के लिए एक इंपॉर्टेंट पिक है, जितने भी ग्रैंड लीग खेल रहे हैं नजर रखना। कैमरॉन बैनक्रॉफ्ट की बात करूं, ओपनिंग पे आएगा, बाईस का एवरेज है सामने वाली टीम के अगेंस्ट, वेन्यू पर छब्बीस का एवरेज है, लास्ट तीन मैचों में तियालीस, तेरह, अठहत्तर। और निक हॉप्सन या एडम लायथ, हो सकता है एडम लायथ भी ओपनिंग स्लॉट पे आए, तो उस केस में कैमरॉन बैंक्रॉफ्ट मिडिल ऑर्डर में जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ये जैसे ही क्लियर हो जाएगा मैं अपने टेलीग्राम के आप ज्वाइन होंगे तो वहां आपको अपडेट मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप चॉइस की बात करो तो डू प्लेसिस और टर्नर एक बेटर चॉइस है। बाकी इन दोनों में से किसको रखना है वो गाइस मैं आपको बाद में बता दूंगा। बाकी बैनक्रॉफ्ट भी अच्छा कर सकता है, काफी हद तक मैच टॉस पे डिपेंड करेगा, तो आप उस टाइम पे टेलीग्राम पे रहना।
सिडनी सिक्सर्स की बैटिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे नाम आता है गाइस जेम्स विंस का, नंबर तीन पोजीशन पे खेलेगा और ये पसंद करता है गाइस सामने वाली टीम पर्थ के अगेंस्ट खेलना। एवरेज लगभग 45 का हो जाता है, आठ मैच में 313 रन है। तो मुझे लग रहा है लास्ट मैच में ये फेल्ड हो गया था, जीरो रन बनाए थे, बट इस वाले मैच में जेम्स विंस अच्छा करने वाला है, जरूर से रख लेना। लास्ट सीजन अच्छा नहीं गया था, इसका 19 का एवरेज था, बट मुझे लग रहा है आज के मैच के इंपॉर्टेंट पिक है जेम्स विंस। मोसिस हेनरिक्स की बात करूं, नंबर चार पे खेलेगा और मोसिस हेनरिक्स को है ना ये वाला ग्राउंड बहुत पसंद है। आप देखिए इकतालीस का एवरेज है, चार मैच में एक सौ चौसठ रन। रिसेंट फॉर्म चौबीस रन है, लास्ट सीजन में भी सैंतीस के एवरेज से रन बनाए थे। और एक चीज बता दूं, ये बॉलिंग भी करता है, अगर इसको बॉलिंग का स्पेल मिला तो एक दो ओवर कर सकता है। तो यहाँ पे हेनरिक्स और विंस दोनों को रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है सिडनी सिक्सर्स की तरफ से। कुर्ती पैटरसन ओपनिंग स्लॉट पे आएगा, ये पसंद नहीं करता गाइस बिल्कुल भी पर्थ के अगेंस्ट खेलना। चार मैच में केवल पैंतालीस रन बनाए, लास्ट मैच में नौ रन, उससे पहले बाईस का एवरेज है। तो मुझे लग रहा है कुर्ती पैटरसन रिस्की है। जॉर्डन सिल्क की बात करूं, लास्ट मैच में छत्तीस करके गया है, इस वेन्यू पर आप देखिए चौदह की एवरेज से रन बनाए। तो जॉर्डन सिल्क को भी इतना अच्छा पसंद नहीं है ये वाला ग्राउंड और सामने वाली टीम के अगेंस्ट चौबीस का एवरेज है। तो जॉर्डन सिल्क लास्ट मैच में अच्छा करके आया है, बट इस वाले मैच में भी अच्छा करेगा गाइस, ये पॉसिबल नहीं होता हर मैच में कोई चले, चल भी सकता है, मैं ये नहीं कह रहा, बट थोड़ा chance कम है। तो आज के मैच में रिस्क लेनी है, किसके साथ लो, हेनरिक्स और विंस के साथ, ये मेरे हिसाब से बेटर चॉइस है आज के मैच के लिए, आप जरूर से इनको रख लेना। बाकी मैंने फाइनल टीम में किसको लिया है वो अभी आपको सब पता लगेगा, बस वीडियो के साथ बने रहना है, कहीं से भी स्किप नहीं करना। पर्थ स्कॉर्चर्स के ऑलराउंडर सेक्शन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे दो ऑप्शन है गाइस, एश्टन आगर और आरोन हार्डी। एश्टन आगर जो कि टीम का स्पिनर है गाइस, आपको बता दूं विजन इलेवन पे तीस हजार रुपए का बिल्कुल फ्री गिव अवे चल रहा है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जब आप देखोगे ना तो आपको सबसे पहले टेलीग्राम का लिंक दिखेगा, फिर Mpl ओपिनियो का दिखेगा, उसके बाद विजन इलेवन का दिखेगा। और यहाँ पे एंट्री फीस वगैरह बहुत कम है और आज के मैच में तीस हजार का गिव अवे जरूर से जाके डाउनलोड कर ले, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिख जाएगा, बहुत फास्टली फिलअप हो रहा है। एश्टन आगर की बात करूं, टीम का स्पिनर है, सामने वाली टीम के अगेंस्ट छह विकेट लिया आठ मैच में, इस वेन्यू पर तेरह विकेट लिया बीस मैच में, और लास्ट तीन मैचों में भी कुछ खास फॉर्म नहीं है। तो आगर मुझे ठीक ठाक लग रहा है और इस वाले पिच के अकॉर्डिंग थोड़ा सा रिस्की लग रहा है क्योंकि इस पिच पे स्पिनर्स को उतनी मदद नहीं रहती। हाँ, अगर एश्टन आगर सेकंड इनिंग में बॉल कराएगा तो मैं डेफिनेटली रखूंगा, बट फर्स्ट इनिंग में कम प्रेफर करूंगा। आरोन हार्डी की बात करूं, इसको गाइस एज है ना आपको बैट्समैन भी ट्राई कर सकते हो क्योंकि सामने वाली टीम के अगेंस्ट है ना पांच मैच में एक सौ छब्बीस रन बनाए, तो ये आज के मैच का पंट प्लेयर हो सकता है।
जैसे लास्ट मैच में कौन था, फर्स्ट में अकेल हुसैन, ठीक है, उसके बाद आया जॉय क्लार्क, और आज मुझे लग रहा है आरोन हार्डी अच्छा कर सकता है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आप डेफिनेटली ट्राई करना, बढ़िया प्लेयर है अगर खेलता है तो, या हो सकता है एडम लायत खेले तो अगर कुछ चेंज होता है तो आपको अपडेट मिल जाएगा, बट हार्डी पे फोकस करना, आगर के कंपेयर में एक बेटर चॉइस है इस वाले पिच के अकॉर्डिंग, ठीक है। और विजन 11 पे तीस हजार का गिव अवे है, जरूर से डाउनलोड करें यार, बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है, सीरियसली कह रहा हूँ। एंट्री फीस वगैरह तो सबसे कम है यहाँ पे, और मैं तो यहीं खेलने वाला हूँ। सिडनी सिक्सर्स के ऑलराउंडर्स की बात कर लेते हैं, तो सिडनी सिक्सर्स की तरफ से आप देखिए डैनियल क्रिश्चियन फास्ट बॉलर है, और अगर आप प्रीवियस सीजन में देखोगे ना सत्रह मैच में केवल सात ही विकेट लिए, बट इस वाले वेन्यू पर यह गाइस विकेट लेना पसंद करता है, सात मैच में बारह विकेट है। सामने वाली टीम के अगेंस्ट उन्नीस मैच में इक्कीस विकेट और रिसेंट फॉर्म में तेरह रन। हेडन कैर की बात करूं, पांच मैच आठ विकेट, लास्ट मैच में तेरह रन, सत्रह मैच में पच्चीस विकेट प्रीवियस सीजन में। और यहाँ पे अगर सीन एबट की बात करें, लास्ट मैच में तीन विकेट लेकर गया है, सामने वाली टीम के अगेंस्ट उन्नीस विकेट, वेन्यू पर पांच मैच पांच विकेट। तो यहाँ पे गाइस तीनों ही काफी इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, बट जिसमें मुझे लग रहा है सीन एबट एक बढ़िया है। क्रिश्चियन पे थोड़ा सा मुझे डाउटफुल है कि बॉलिंग मिलेगी कि नहीं मिलेगी, तो अभी गाइस मैं आपको बॉलिंग का स्पेल दिखाऊंगा सिडनी सिक्सर्स की तरफ से, क्या इसको बॉलिंग मिल सकती है आज के मैच पे। अगर बॉलिंग मिलेगी तो ही रखेंगे, क्योंकि बैटिंग में तो गाइस बहुत लोअर डाउन आ रहा है, तो chance मुझे लग, कम लग रहा है बैटिंग आएगी, बट बॉलिंग अगर मिलती है तो फिर अपन डेफिनेटली ट्राई करेंगे, तो वो अभी आपको आगे पता लग जाएगा कि इसको रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए। हेडन कैर भी गाइस एक बढ़िया चॉइस हो सकता है, ग्रैंड लीग खेलने वाले नजर रख सकते हैं, क्योंकि सामने वाली टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है। पर्थ स्कॉचर्स का गाइस सबसे जो स्ट्रॉन्ग साइड है ना वो इसका बॉलिंग सेक्शन है, इनके बॉलर्स है ना बहुत ही डेंजरस है, जिसमें सबसे डेंजरस बॉलर है जाय रिचर्डसन। इस वेन्यू पर 25 मैच खेल चुका है, 28 विकेट ले जा चुका है। सामने वाली टीम के अगेंस्ट 13 मैच में 17 विकेट्स ले जा चुका, और लास्ट तीन मैचों में आप देखिए चौवालीस रन एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट। डेफिनेटली रख लेना, सी और वीसी भी ट्राई कर सकते हो, मुझे लग रहा है एक दो विकेट ले जा सकता है जाय रिचर्डसन। एंड्रू टाई की बात करूं, फास्ट बॉलर है, ये इससे भी ज्यादा डेंजरस है। <laughs> जाय रिचर्डसन तो डेंजरस है, ये बहुत ज्यादा डेंजरस है। अगर फर्स्ट इनिंग में इसकी बॉल करता है ना पर्थ स्कॉचर्स, तो मैं तो इन दोनों को भी ट्राई कर सकता हूँ सी और वीसी, क्योंकि मुझे लग रहा है स्टार्टिंग में काफी विकेट निकाल के दे सकते हैं। इस वेन्यू पर 30 match 45 wicket, head to head में 18 मैच 29 विकेट, लास्ट तीन मैच में एक विकेट। जैसन बेहरेनडॉर्फ की बात करूं, सामने वाली टीम के अगेंस्ट 12 मैच 16 विकेट, प्रीवियस सीजन में 13 मैच 16 विकेट, लास्ट तीन मैचों में तीन विकेट। और एक बॉलर हो रहा है पीटर हैजग्लोई। तो पर्थ स्कॉचर्स के गई चाहे बैट्समैन कम रख लेना, बट बॉलर्स को ज्यादा से ज्यादा रखना है, क्योंकि इनका बॉलिंग स्ट्रेंथ है ना बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, तो इस चीज पे ध्यान रखना है आपकी अपनी टीम बनाते टाइम।
और वीडियो पे लाइक कर दिया करो यार भाई। सिडनी सिक्सर्स की बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो इनके तीन बॉलर है, जिसमें ये नावेद है ना, जो कि टीम का स्पिनर है, लास्ट मैच में बहुत अच्छी बॉलिंग कराई थी, दो विकेट निकाले थे, बट हो सकता है इस वाले पिच पे उतने विकेट्स ना निकाल पाए क्योंकि इतना स्पिनर्स को मदद नहीं है। और विजन इलेवन पे ये गिव अवे है ना, बार बार शो हो रहा है, जरूर से डाउनलोड कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है यार, फ्री में हो रहा है। बैन ड्यूरिश और नवीन उल हक, गाइस आज के मैच में नवीन उल हक आपके मैच का पंट प्लेयर हो सकता है, क्योंकि अगर ये स्क्वाड में ऐड है तो मुझे लग रहा है खेलने भी वाला है, तो नवीन उल हक अगर खेलेगा तो डेफिनेटली रखने वाला हूँ। और स्टीवो कॉफी देखिए सामने वाली टीम के अगेंस्ट 18 मैच में 13 विकेट, वेन्यू पर 4 मैच 2 विकेट, तो उतना कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, तो इनका बॉलिंग स्टैंड थोड़ा वीक लग रहा है। अगर नवीन खेलता है तो मैं डेफिनेटली रखूंगा, बाकी उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इनकी बॉलिंग लेंथ लग नहीं रही। यहाँ पे देखिए पर्थ स्कॉचर्स की तरफ से कौन कितने ओवर्स डालने वाला है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन होने वाला है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जाय रिचर्डसन अपने चार ओवर कंप्लीट करेगा, एंड्रू टाई अपने चार ओवर कंप्लीट करेगा, जैसन बेहरेनडॉर्फ भी चार ओवर कंप्लीट करने वाला है, आगर भी अपने चार ओवर्स कंप्लीट करेगा और पीटर हैज ग्लोय ये भी अपने चार ओवर कंप्लीट करेगा। तो यहाँ पे लगभग सभी को ओवर्स मिलने वाले हैं, कोई ऐसा नहीं है कि किसी को नहीं मिलेगा, सबको मिलने वाला है। पर सिडनी सिक्सर्स पे एक क्वेश्चन मार्क है, स्टीवो कॉफी चार ओवर, सीन एबट चार ओवर, इसके अलावा यहाँ पे नावेद भी अपने चार ओवर डालेगा, हेडन कैर भी है, ड्वेरिश भी है। तो मुझे लग रहा है यहाँ पे एक, एक तो नवीन उल हक अगर आज का मैच खेलता है तो एक जना बाहर जाएगा, दूसरा डैनियल क्रिश्चियन के मुझे chance कम लग रहे हैं आज के मैच में भी बॉलिंग मिलेगी, क्योंकि ऑलरेडी पहले से बॉलर्स है, तो अगर इनमें से अगर दो बॉलर नहीं खेलते तो chance है क्रिश्चियन को बॉलिंग मिलेगी, बाकी chance कम है। तो क्रिश्चियन थोड़ा सा रिस्की चॉइस रहेगा आज के मैच के लिए भी। यहाँ पे गाइस जीएल के पंट प्लेयर आप देख सकते हैं कौन कौन हो सकते हैं। एस्टन आगर है, टाई है, ड्यूरिश है, टर्नर है, जॉश इंग्लिश है, बट मुझे लग रहा है एस्टर टर्नर पे अपना फोकस रहेगा, साथ में जॉय रिचर्डसन, टाई इन पे फोकस रहेगा। पर्थ स्कॉचर्स थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग साइड लग रही है आज के मैच में भी, तो उनके प्लेयर जीएल के आज के मैच के पंट प्लेयर हो सकते हैं। आज के मैच में पर्थ स्कॉचर्स की तरफ से कुछ प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, इन पे अपन नजर डाल लेते हैं, जिसमें है Cameron Green, Adam Lyth, Tymal Mills. Adam Lyth मुझे लग रहा है आज का मैच खेल सकता है, खेलता है तो एवरेज आप देख सकते हैं लगभग 27 का है, बढ़िया प्लेयर है, हार्ड हिटिंग बैट्समैन है, बट थोड़ा टिक्के कम खेलता है, उड़ाने में ज्यादा रहता है, तो थोड़ा रिस्की भी है। ठीक है गाइस। सिडनी सिक्सर्स की तरफ से बेंच पे बैठे हुए प्लेयर्स गाइस आपके सामने हैं सारे। स्टीवन स्मिथ है, हुजेस है, एडवर्ड्स है, लियोन है, बर्ड है, जॉर्डन है, टॉड मॉरिफाई है। अब देखिए गाइस आज के मैच की प्लेयर बैटल देखते हैं कि क्या आज के मैच में कोई बड़ा प्लेयर ड्रॉप होता है। इसके बाद अपन फाइनल टीम देखेंगे और हर चीज आपको बताऊंगा, बिल्कुल ध्यान से देखना है। और कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन, प्लीज गाइस वीडियो के साथ बने रहना।
जॉश इंग्लिश है ना स्टीवो कॉफी के अगेंस्ट बहुत स्ट्रगल करता है, 36 बॉलों के अंदर है ना चार बार आउट कर चुका है स्टीवो कॉफी। तो जॉश इंग्लिश को अगर आप अपनी टीम में रख रहे हो तो ग्रैंड लीग खेलने वाले ड्रॉप भी कर सकते हो, बट स्टीवो कॉफी को जरूर रख लेना क्योंकि उसके अगेंस्ट से फंसता है। एस्टर टर्नर को सीन एबट चार बार आउट कर चुका है, ड्यूरिश ने दो बार आउट किया है। कैमरॉन बैनक्रॉफ्ट को जैक्सन बट खेलेगा नहीं, आगर को हेडन कैट नौ बॉलों के अंदर दो बार आउट कर चुका है। तो कहीं ना कहीं आज के मैच में जो रिस्की चॉइस प्लेयर लग रहा है वो है इंग्लिश, टर्नर और आगर। ये इनको अगर आप एज ए बैट्समैन अपनी टीम में रख रहे हो तो थोड़ा सा रिस्की है, तो ग्रैंड लीग खेलने वाले थोड़ा फोकस करना। और सी स्टीवो कॉफी भी अच्छा कर सकता है तो आप जरूर से रख सकते हो। अब आज के मैच की गाइस आपको फाइनल टीम दिखाऊं, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन बताऊं, उससे पहले आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन आ गया जो बहुत से भाई वेट कर रहे थे। तो गाइस आज के मैच का क्या फाइनल गिव अवे का क्वेश्चन है कि गाइस आज के मैच में वो कौन सा बैट्समैन है जो सबसे ज्यादा रन बना के देने वाला है, मतलब वो बैट्समैन आपको बताना है जो सबसे ज्यादा आज के मैच में रन बनाने वाला है। आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है। तो SCO vs SIX fix free give away question मैंने बता दिया है। आंसर देते समय तीन चीजों का ध्यान रखना, वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब और टेलीग्राम ज्वाइन, तीनों काम आपने कर दिया, आंसर सही है, प्राइज आपको मिल जाएगा। अब गाइस आपको फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूँ, क्या टीम मैंने आज के मैच की बनाई है, बहुत ध्यान से देख लेना, बहुत ध्यान से। उससे पहले गाइस आपको बता दूं, विजन 11 पे लीडर बोर्ड चल रहा है बिग बैश में, मतलब अगर आप यहाँ खेलोगे, कंटिन्यूअसली खेलते रहोगे तो आप ये प्राइजेस जीत सकते हो, जो कि लगभग 20 लाख रुपए का विनिंग है। तो जरूर से विजन 11 पे खेले, क्योंकि गाइस एंट्री फीस वगैरह सबसे कम है यहाँ पे, मतलब अगर आप देखोगे, और बहुत ट्रस्टेबल एप्लीकेशन है। डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, जरूर डाउनलोड करना, गिव अवेज वगैरह मिलेंगे और बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है, बहुत ईजी कॉम्पिटिशन भी है। मैं तो यहीं खेलने वाला हूँ बिग बैश का मैच। फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूँ, यहाँ पे जॉश इंग्लिश, जॉश फिलिप को रखा है गाइस मैंने विकेट कीपर सेक्शन में, क्योंकि दो मेरे हिसाब से बेस्ट कीपर रहेंगे आज के मैच के लिए, क्योंकि बैटिंग भी अच्छी करेंगे। इसके बाद Moises Henriques, Faf du Plessis और जेम्स विंस। जेम्स विंस मैंने आपको वीडियो में भी बताया था, एक अच्छा पिक रह सकता है। यहाँ पे सीन एबट को रखा है, एस्टन आगर को रखा है, यहाँ पे स्टीवो कॉफी को रखा है, टाई को रखा है, जाय रिचर्डसन को रखा है और नवीन उल हक को रखा है अगर आज का मैच खेलता है। बट यहाँ पे गाइस मैं दो प्लेयर को चेंज कर सकता हूँ आफ्टर टॉस, वो है आगर और स्टीवो कॉफी, क्योंकि ये मुझे लग रहा है थोड़ा चेंज भी हो सकते हैं। तो टॉस के बाद अपडेट मिल जाएगा आपको Sure Expert Support चैनल पे, जिसका डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है। अगर आपने ज्वाइन कर लिया होगा अच्छी बात है, नहीं किया तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। अब देखिए बाई चांस अगर नवीन उल हक आज का मैच नहीं खेलता ना, तो फिर आप ये वाली टीम भी बना सकते हो। अगर बाई चांस नहीं खेलता है तो उस केस में फिलिप इंग्लिश ठीक रहेंगे, Faf du Plessis, James Vince, Moises Henriques भी ठीक रहेगा, कैमरॉन बैनक्रॉफ्ट को लेके आया हूँ, जो कि एक बढ़िया प्लेयर साबित हो सकता है आज के मैच के लिए। इसके बाद सीन एबट आगर, एंड्रू टाई, जाय रिचर्डसन और आई नावेद, जो लास्ट मैच में अच्छी बॉलिंग करा के गया था, तो एक डिफरेंशियल हो सकता है। तो ये वाली टीम भी आप जरूर से ज्वाइन कर लेना और ये गिव अवे आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना है। बट विजन इलेवन पे भी गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले, बट खेलना स्टार्ट कर दे। और एक काम गाइस जरूर से कर लेना, Mpl ओपिनियो पे अभी तक आप लोगों ने साइन अप नहीं किया है ना, तो सिंपल से क्वेश्चंस का जवाब देके यहाँ पे भी आप विनिंग कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, Mpl ओपिनियो को जरूर से डाउनलोड करें। पर डाउनलोड करते ही साइन अप कोड मांगेगा, उसमें कोड डालना है S U R E X P पचास। ये कोड डालते ही आपको पचास रुपये बोनस मिलेगा, जिसमें से दस रुपये अनट्रेड हो जाएंगे जैसे ही आप वहाँ पे ट्रेड करोगे और अच्छी विनिंग कर सकते हो। तो बहुत ही रिलायबल ट्रस्टेबल एप्लीकेशन है, जरूर से जाके खेलें। अब गाइस आपको कप्तान और वाइस कप्तान का सिलेक्शन बताता हूँ आज के मैच के लिए कौन बेस्ट रहने वाला है। तो कप्तान और वाइस कप्तान के लिए देखिए आज के मैच में अगर चॉइस की बात करें तो मुझे बॉलर्स बढ़िया चॉइस लग रहे हैं, जाय रिचर्डसन, एंड्रू टाई बढ़िया लग रहा है। बाकी अगर आप बैटिंग से देखोगे तो जॉश फिलिप इंग्लिश भी अच्छा कर सकते हैं। बाकी मैं आपको आफ्टर टॉस बता दूंगा, आप टेलीग्राम पे रहना, वहां पे आपको अपडेट मिल जाएगा। तो आज के मैच का गाइस फाइनल अपडेट यहीं खत्म होता है। तो SCO vs SIX detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही वीडियो को पूरा देखा करो, ऐसे ही अपना प्यार देते रहो और विजन इलेवन Mpl ओपिनियो को जरूर से डाउनलोड कर लो, बहुत अच्छे ऐप है, ठीक है। और गाइस मैंने आपको बोला इस ऐप पे खेलो, वहाँ खेलो, देखो खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी आपको फोर्स नहीं कर रहा। अगर आपका मन करे तो खेलो, अदरवाइज मन ठीक है। पर गाइस मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था, और जाते जाते वीडियो पे लाइक जरूर कर जाना और अपना प्यार ऐसे ही देते रहना, ठीक है भाइयों, नमस्कार।